नमस्कार मित्रों, इस वक्त हम मौजूद हैं ग्राम दोन्दरो के सचिव, ग्राम पंचायत दोन्दरो के सचिव श्री मुखी सिंह जी के समीप। और पहुँचने का जो प्रमुख कारण था वह यह था कि यहाँ के बीडीसी जनपद सदस्य बलराम, श्री बलराम साहू जी के द्वारा लगातार आरोप प्रत्यारोप जो है जड़े जा रहे हैं और उस संदर्भ में हमने जानना चाहा सचिव जी के मुखारबिंद से कि आखिर क्या मामला है, इस तरह से क्यों आरोप प्रत्यारोप जो है इन पर लगाए जा रहे हैं और क्या चीज़ें होती हैं। सर्वप्रथम तो यह पंचायत क्षेत्र में ग्रामीणों को भी जानने की आवश्यकता है कि पंचायत क्षेत्र में जब कार्य कराए जाते हैं तो किस तरह से कराए जाते हैं, उसे स्नेह स्नेह क्यों कराया जाता है और उन्हें टुकड़ों में क्यों कराया जाता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिन्हें जानने की आवश्यकता है। जैसे कि अगर आ, कोई भी योजना आती है तो योजना को भी सफल बनाने हेतु उस पर स्नेह स्नेह किस तरह से कार्य की जाती है, तमाम गतिविधियाँ यूँ एक दिन में संभव हो ही नहीं सकती। दूसरा चीज़ आइए हम जानते हैं श्री मुखी सिंह जी के द्वारा कि जनपद सदस्य का कहना है कि इस तरह से जो है भ्रष्टाचार हो रहे हैं, तो भ्रष्टाचार और जो कार्यों में जो असंतोष उनको प्रतीत हो रहा है, 2015 से उन्होंने कुछ डिटेल्स निकाले थे और उन्होंने इसकी शिकायत पंचायत, जिला पंचायत में भी की है और कार्रवाई की या जांच की मांग कर रहे हैं, टीम बनाने की भी मांग कर रहे हैं। सर्वप्रथम हम परिचय जानना चाहते हैं, हमारे दर्शकों को आप बताएं।
मेरा नाम मुखी सिंह कंवर है और मैं ग्राम पंचायत दोन्दरो का सचिव हूँ।
जी सचिव जी, आ, मैं आपसे एक दो ही चंद सवाल पूछूंगा। आपके क्षेत्र में जनपद सदस्य कौन है?
यहाँ का जनपद सदस्य श्री बलराम साहू जी हैं, जो दो पंचायत के अंतर्गत आते हैं, बेला और दोन्दरो।
जी, तो इनके थ्रू सचिव जी की इनका यह कहना है कि आपके पंचायत क्षेत्र में आ, कुछ कार्य ऐसे हैं जिनको बालको वेदांता के द्वारा सी एस आर मद से काम कराया गया और उसकी बिलिंग आपने अपने पंचायत क्षेत्र से यह कह के कराई कि उसको हमने कार्य जो है संपादित कराया है। इस विषय में पहला मेरा यह सवाल है।
जी, बालको वेदांता के द्वारा मेरे ग्राम पंचायत में स्टॉप डैम का निर्माण कराया गया है और अभी हाल में इस वर्ष सीसी रोड का भी निर्माण हुआ है। तो इसमें हम ग्राम पंचायत के फंड को इसमें किसी प्रकार का कोई दर, दर्शाते नहीं हैं। जो हमारे ग्राम ग्राम पंचायत में जो सीसी रोड का जो अलग से स्वीकृत होता है उस रोड को हम दर्शाते हैं, या ना कि ये बालको जो बनवाया है उसको। ऐसा कहीं भी हमारे रिकॉर्ड में जो काम कराते हैं वो नहीं आता है, ना हम दर्शाते हैं।
तो यानी कि आपका यह कहना स्पष्ट है कि कहीं ना कहीं जनपद सदस्य जी को ही थोड़ी सी अज्ञानता बस उन्होंने संभवतः यह कहा हो कि सीएसआर का कार्य जो है वह बालको ने जो कराया है सीएसआर मद से, उसका भी कार्य आपने उस उस कार्य को भी आपने जो है अपने थ्रू कराने के पश्चात उसका जो है बिलिंग कराया है। तो ये इसका आपने इस तरह से खंडन किया है कि आपने जो है कार्य कराया ही नहीं है और ना ही आपने इसकी बिलिंग पास कराई।
जी।
एक दूसरा दूसरा यह था कि जनपद सदस्य ने और भी तमाम गंभीर आरोप लगाए, उन्होंने तीन बार शिकायत भी की है इसके लिए संबंधित विभाग को। और एक प्रमुख उन्होंने एक और अभी जो है आरोप लगाए कि भ्रष्टाचार के साथ साथ उन्हें किसी भी पंचायत के आप सबों की जो बैठक होती है मीटिंग जो आप लोग लेते हैं, ग्राम सभाओं की जो बैठक होती है जिसमें उनको याद नहीं किया जाता, ऐसा क्या है?
ऐसा कुछ नहीं है। जैसे गांव में ग्राम सभा का आयोजन होता है तो इसमें पूरे गांव को हम एक माइक के माध्यम से कोटवार द्वारा मुनादी किया जाता है। इसमें विशेष किसी व्यक्ति या किसी विशेष को हम न्योता नहीं देते या निमंत्रण नहीं देते। ये पूरे गांव के लिए होता है। ये ग्राम सभा पूरे गांव का है। तो हम पूरा जो मुनादी के माध्यम से ही हम ग्राम सभा में उसको आमंत्रित करते हैं। जो माइक के माध्यम से पूरा गली गली घूम के वो पूरा जानकारी देता है कि फलाना तारीख को फलाना जगह में ग्राम पंचायत है, वहाँ पे आना है करके। इस तरह से मुनादी किया जाता है और किसी विशेष व्यक्ति को इसमें अपन अलग से आमंत्रित नहीं करते।
कुछ एक चीज़ों में जो कि ग्रामवासियों को भी जानने की आवश्यकता है कि कार्य दो बार करा दिया गया, एक बार कराकर दो बार का बिल ले रहे हैं, एक बार काम हुआ तीन बार का बिल हो रहा है। कुछ ये चीज़ें जो हैं वो सामने आती हैं कि ऐसा होता है कि तीन बार बिल दिया जाना है। उस संदर्भ में आप पंचायत क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों के ग्रामीणों को यह बताएं कि आखिर ऐसा क्यों होता है और क्या ये अटकलें क्यों ऐसी लगाई जाती हैं, क्या अज्ञानता है जिसको आप लोगों को बताना चाहते हैं?
देखिए, एक काम में उनका आरोप है कि कई बार बिल शो किया जाता है या आ, कई बार उसी चीज़ को दोहराया जाता है। ऐसा नहीं है। मान लीजिए पानी टंकी बाउंड्री वाल का निर्माण कर रहे हैं तो जितना की ज़रूरत होता है हमको, मान लो ईंट गिराना है तो ईंट के लिए पैसा निकालते हैं, फिर सीमेंट की ज़रूरत है तो सीमेंट के लिए पैसा निकालते हैं। ऐसे करके वो कई बार निकाल सकते हैं हम। ऐसा नहीं है कि वो पाँच लाख का है तो पाँच लाख फिर निकाल लिए, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल आपके लिए, आपका भी बहुमूल्य समय है और आप पंचायत क्षेत्रों में कार्य के लिए जो है अक्सर आपको जो है जाना होता है। आखिरी सवाल यह है कि जनपद सदस्य जी का कहना है कि सचिव महोदय पिछले बारह वर्षों से हमारे पंचायत क्षेत्र में बतौर सचिव हैं मुखी जी, उनका तबादला होना चाहिए, दूसरे को भी आना चाहिए। तो ऐसा क्या है कि पंचायत क्षेत्र में सचिव का तबादला जो है होना चाहिए, इस तरह से बातें जो है जनपद सदस्य के द्वारा कहे जाना और तबादले को लेकर क्या नियमावली है, पाँच साल या दस साल एक सचिव कब तक रह सकता है अपने पंचायत क्षेत्रों में, इसके लिए भी थोड़ा प्रकाश डालें।
जी देखिए, जहाँ तक ट्रांसफ़र की बात है, मैं ये बात सही है कि मैं बारह वर्ष से मैं इसी ग्राम पंचायत में हूँ और मैं नियमित रूप से जो शासन का जो काम आता है उसको मैं ईमानदारी से निष्ठापूर्वक कराता हूँ और अभी तक के शासन के द्वारा मुझे ट्रांसफ़र का कोई लेटर नहीं मिला है। मैं बिना लेटर के कैसे जाऊँगा? जब सरकार, हम भी स्वतंत्र हैं, सरकार भी स्वतंत्र है कि जब भी चाहे हमको कहीं भी भेज सकता है। इसके लिए हम बिल्कुल हम शासन के जो निर्देश आएगा उसके, उसको हम ज़रूर पालन पालन करेंगे। और जब भी कल निकलता है तो हमको तो कल जाना पड़ेगा, क्योंकि हम शासकीय कर्मचारी हैं, है ना। और जो भी शासन का जो काम है उसको हम ईमानदारी से करते आ रहे हैं। जब भी शासन ट्रांसफ़र का आदेश करेगा हम बिल्कुल जाने के लिए तैयार हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई वो नहीं है।
जी धन्यवाद श्री मुखी सिंह जी आपका। आप मुखी सिंह जी सचिव हैं ग्राम पंचायत दोन्दरो के और इनके द्वारा अभी हाल फिलहाल में लगाए गए जनपद सदस्य बलराम साहू जी के आरोपों का अभी खंडन जो है वो किया गया है और उन्होंने तमाम बिंदुओं पर प्रकाश भी डाला है कि किस तरह से अज्ञानतावश भी कुछ लोग जो है आरोप प्रत्यारोप जो है जड़ देते हैं और उसका उन तमाम चीज़ों का जो है इन्होंने अभी खंडन किया है। कुछ एक चीज़ें यदि वाकई में जो है इस पर बिंदुओं पर मामले को अगर शासन प्रशासन को लगता है कि नहीं इन बिंदुओं पर जो है चर्चा करनी चाहिए, इन बिंदुओं पर टीम गठित करके जांच करनी चाहिए, तो स्वतः मुखी सिंह जी भी इसके लिए शासन को जो है उन्होंने आह्वान किया है कि भाई शासन के नियम और शासन के आदेश का हम पालन करते हैं। रहा सवाल जो है उनके तबादले की, जो जिस पर जनपद सदस्य ने जो है आरोप लगाया कि तबादला नहीं हुआ, तो तबादला भी आदेश के ऊपर है। जब तक उनके पास आदेश ही नहीं आएगा तो वे स्वतः कहीं भी जाकर जो है अपनी ड्यूटी को तो कर नहीं सकते। अपना कार्य क्षेत्र जो इनको सौंपा गया है उस पर ये आज पर्यंत तक काबिज हैं और कार्य कर रहे हैं। आशा करते हैं कि दर्शकों को वीडियो के माध्यम से कुछ जानकारी प्राप्त हुई होगी। कैमरा सहयोगी पुरुषोत्तम साहू के साथ में प्रधान संपादक Mukesh Bharti.